ओम नमः शिवाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखें। दोस्तों, सावन का महीना वर्षा और हरियाली से भरपूर होता है और इस मौसम में बीमारियां होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है, इसलिए इस महीने में खान पान में खास सावधानी बरतनी चाहिए। आयुर्वेद में सावन के महीने में खान पान को लेकर विशेष निर्देश बताए गए हैं। इसके साथ ही सावन के महीने में भगवान शिव की आराधना होती है। सोमवार के दिन व्रत रखे जाते हैं। सावन के पूरे महीने सात्विक धर्म का अच्छे से पालन करने की परंपरा है और इसमें रहन सहन व खान पान का बहुत ही अहम स्थान है, इसलिए इसके बारे में बहुत सारी बातें बताई गई है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि श्रावण के महीने में क्या खाएं और क्या ना खाएं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो चलिए जानते हैं सावन के महीने में क्या नहीं खाना चाहिए। तो दही, सावन में दही नहीं खानी चाहिए। इसकी ठंडी प्रकृति के कारण ये हमें नुकसान पहुंचा सकता है। इसे खाने से सर्दी, जुकाम, गले से संबंधित बीमारियां भी हो सकती है। वैसे भी दही है सो दूध से बना होता है। कच्चा दूध का सेवन, कच्चे दूध का सेवन सावन के महीने में भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि कच्चा दूध भोलेनाथ को अर्पित किया जाता है, इसलिए सावन के महीने में इसका सेवन नहीं करना चाहिए। सावन के महीने में बैंगन नहीं खाना चाहिए, क्योंकि बैंगन को अशुद्ध माना गया है, इसलिए श्रावण के महीने में हम लोगों को बैंगन खाने से बचना चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियां, ये तो हर कोई जानता है कि सावन में हरे रंग का बहुत महत्व होता है, परंतु आपको ये बात जानकर आश्चर्य होगा कि सावन में हरे पत्तेदार सब्जियां खाने को मना किया गया है। कहते हैं हरी पत्तेदार सब्जियां हमारे शरीर में बात को बढ़ावा देती है, इसलिए सावन के महीने में इनको खाने से बचना चाहिए। इसके साथ ही कढ़ी, श्रावण के महीने में कढ़ी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि कढ़ी में प्याज और दूध से बनने वाली चीज़ों का इस्तेमाल होता है, इसलिए कढ़ी नहीं खाना चाहिए। मांस, मछली, लहसुन और प्याज नहीं खाना चाहिए। बरसात में तामसिक प्रवृत्ति के भोजनों को खाने से मना किया गया है। ज़्यादा तला भुना चीज़ और हेवी खाना, सावन के महीने में ज़्यादा तला भुना खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इस मौसम में डाइजेशन कमज़ोर रहता है, इसलिए ज़्यादा ऑयली और हेवी फूड ना खाएं। अब बात आती है कि सावन के महीने में क्या खाना चाहिए। तो आयुर्वेद के मुताबिक सावन के इस महीने में लौकी, तुरई और टमाटर जैसी जल्दी पचने वाली और बेल पर उगने वाली सब्जियां ही खानी चाहिए। इसके अलावा सावन के महीने में सेब, केला, अनार, नाशपाती, जामुन और आम जैसे मौसमी फल भी खाने चाहिए।
सावन में पुराना चावल, गेहूं, मक्का, सरसों, मूंग और अरहर की दाल जैसे अनाज खाना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.